नमस्कार मैं रवीश कुमार अभी तक आप रास्टर के नाम संदेश सुना करते थे जब किसी को लगे कि सेट देश को अपनी जेब में रखने लगा है तब रास्टर के नाम संदेश सुनाना शुरू कर दीजे आप चाहें तो अपने रेडियो चैनल पर सेट की बात भी शुरू कर सकते हैं संडे के दिन आजादी के आंदोलन के समय भारत के कई सेटों ने अपना बिजनेस दाओं पर लगा दिया इसलिए कि भारत आजाद हो और लोकतंतर कायम हो अब उसी आजाद भारत में कुछ सेट ऐसे हैं जो लोकतंतर और अविव्यक्ती की आजादी को कुचलने के नए नए तरीकों में हिस्सेदार बनते जा रहे हैं इसलिए सेट के नाम संदेश जारी कर रहा हूं कारोबार बहुत साफ है मेरी समझ में कि देश और समाज के लिए अत्यन्त जरूरी है दुनिया के अन्य देशों की तरह हमारे देश के सेटों ने भी समाज को बहुत कुछ दिया है लेकिन हर सेट को आप उसी एक चश्मे से नहीं देख सकते हैं बहुत सारे सेट होते हैं जो बहुत मेहनत करते हैं अपना उत्पाद बनाते हैं उस उत्पाद को लेकर दुनिया में विश्वास हासिल करते हैं दूसरे अच्छे उत्पादों से प्रतिसपरधा करते हैं पैसा कमाते हैं समाज और देश को देते हैं मगर दो-चार सेट ऐसे होते हैं जो राजनीती के बेहत खास होते हैं उन्हें हर चीज का ही ठेका मिल जाता है जंगल से लेकर बंदरगा, आस्मान से लेकर जमीन तक का ऐसा लगता है कि बाकी किसी सेट को बिजनेस करना नहीं आता है ऐसे सेट का सारा कारोबार आप देखेंगे कि सरकार की संपती के आसपास घूमता है इस तरह के सेट का मुल्यांकन आपको अलग से करना चाहिए सभी को सभी में मत मिला ये या उन सेटों की तरह नहीं है जो गली, नुकड़ पर गर्मी, सरदी, बरसात में हडिया गलाते हैं और बिजनेस करते हैं ऐसे ही दो-चार सेटों के लिए ये सेट के नाम संदेश है इनका बिजनेस सरकार की गोध में बैट कर होता है इसलिए इनहें आप गोधी सेट कह सकते हैं जैसे गोधी मीडिया होता है वैसे ही भारत में गोधी सेट आ गए हैं गोधी मीडिया में दो हुआ गया वे गोदी मीडिया के जरीये अब धंदा कर रहे हैं गोदी मीडिया क्या करता है जनता से सचाई छी पाता है और दिन रात आपको हिंदू-Mושलमां के बीच विवाद में ओल्जा कर रखता है या इसी तरग के दूसरे विवादों में फसाय रखता है तो गोदी भी बिजनिस आपने देखा है घटिया प्रोड़क्ट बनाने के लिए लोग घरों से निकल रहे हैं कम लागत में बना रहे हैं ताकि आप खुशी-खुशी मुफ्त में आपको मिले और समझे कि आप ग्रहन कर रहे हैं ये लोग घर से निकलते हैं कि हम पत्रकारिता करने जा ये ही बता कर निकलते हैं लेकिन पत्रकारिता के नाम पर दफ्तर पहुँचकर जहर पहलाने का काम करते हैं केवल जहर ही नहीं जनता तक दूसरी सूचनाएं ना पहुँचे हैं जनता की बात सरकार तक और जनता तक ना पहुँचे इसके लिए गजब गजब का प्रपंच रचते हैं लेकिन अब जनता कुछ-कुछ समझने लगी है समझ रही है जनता कि नफरती डिबेट से उसका भला नहीं हो रहा है जिन बच्चों को डॉक्टर बनाने में ध्यान देना चाहिए वे दंगाई बनाने के खेल में फसाए जा रहे हैं उसकी मानसिक्ता का प्रसार हो रहा है तो कोई भी नहीं चाहेगा कि उसका बच्चा दंगाईयों की मानसिक्ता के साथ बढ़ा हो तो अब यहां से बदलाओ का रास्ता खोजा जा रहा है आपके लिए नहीं बदलना है किसी और तरीके से बदलना है ताकि आपको जहांसे दिया जा सके कि ये कोई दूसरा मीडिया है उनसे अलग है ये बात आपको समझनी है गोधी मीडिया पार्ट टू लॉंच होने जा रहा है एंकरों की जगहें बदली जा रही हैं आप देखेंगे एक एंकर यहां से वहां जा रहा है गोदी हो तो क्या उसका मीडिया गोदी मीडिया नहीं होगा सोचे जिस सेट का सारा काम सरकार से जुड़ा हो कई तरह की सरकारों से जुड़ा हो क्या वो सरकार से सवाल पूछ पाएगा, आप सोचिए, आपके लिए कौन पुछेगा, कौन बोलेगा, जब आपको लगेगा, कि आपके लिए किसी को बोलना चाहिए, तब ये गोधी मीडिया पार्टू क्या करेगा, विदेशों में भारत का नाम कैसे हो रहा है डंका कैसे बज रहा है इसकी कहानी बता कर आपको अपनी परिशानियों से दूर करेगा और उन्हें बंद कर देगा व्यापक जनता के बीच पहुँचने से तो ये खेल होने जा रहा है आपकी तनका चार साल से नहीं बढ़ी है बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं अच्छे कॉलेज नहीं है और गोदी मीडिया इस पर बात नहीं करेगा तो गोदी मीडिया पार्ट टू में इसके लिए शरीफ एंकर लाए जाएंगे जिनके बोलने का तरीका कुछ और हो वो इसी सिस्टम के पार्ट हो मगर वो जनता के बीच जादा बदनाम अभी नहीं हुए है तो ऐसे लोगों के हाथ में ये कमान सौपी जाएगी और गोदी मीडिया पार्ट टू लॉंच होगा इसलिए बताना चाहता हूं कि दुनिया में भारत की क्या इस्थिती है इसके नाम पर एक तरह से आपको चांद दिखा कर आपसे निवाला छीन लिया जाएगा इसलिए गोदी मीडिया पार्ट टू के खेल को ध्यान से आपको समझना है इसमें आ रहे सेथों के धंदों पर नज़र रखिए उन धंदों को समझे कि क्या है कैसे मिला है और उन धंदों को लेकर किस तरह की बाते हुई हैं यह जो गोदी सेथ हैं, बाकी सेथों से बहुत अलग होते हैं, बाकी सेथ भी जानते हैं, कि दो चार गोदी सेथ हैं, उनकी ताकत बहुत बड़ी है, वो जो चाहें कर सकते हैं, हर चीज खरीच सकते हैं, उनसे बचकर या उनकी छोड़ी हुई जगों पर अपना धंदा चु इसलिए गुजारिश है कि आप सुनने का तरीका अब बदल लिजे, ठहर कर सुनिए और क्या कहा गया है उसे बार-बार सोचिए, बार-बार इस वीडियो को देखिए तो इसी संदर में आपको एक किस्सा बताना चाहता हूँ, यह किस्सा है जर्मनी का, हिटलर को आइडिया आया कि पचास में से केवल एक ही जर्मन के पास कार है, तो वो आइडिया लेकर आता है कि सभी जर्मन के पास एक कार होनी चाहिए, आप खेल देखिए, किसी की जरूरत मुफ्त में कार शामिल नहीं है मगर वो सपना बेचता है सब को कार के लिए और सब को लगता है कि हाँ हमारे पास कार नहीं थी हम तो अभी तक गर्व करी नहीं पा रहे थे जब कार आया जाएगी तब हम गर्व करेंगे तो इस किस्से को आपको खास संदर्व के लिए बताना चाहता है इन दिनों आप देखेंगे कि कार की जगह मुफ्त में मुबाइल डेटा बाटा जाता है और कई चीज़े बाटी जाती है जिससे आपको फाइदा भी होता है लेकिन सोचिए कि एक सस्ती चीज़ दे कर बाकी कितनी चीज़ें बेशकिमती चीज़ें आपसे ली जा रही हैं इसका हिसाब करेंगे तब आपको खेल समझाने लगेगा तो मई 1937 में नाजी पार्टी की मजदूर इकाई एक कॉपरेटिव बनाती है फोक्स वैगन के नाम से फरडिनेंट पोर्श को ले आती है जो अमीरों की कार तब बना लग जाते हैं हिटलर के दोस्त माने जाते थे इसलिए आज के हिसाब से उन्हें तब का गोदी सेट कहा जा सकता है बिलकुल कहा जा सकता है फरडिनेंट पोर्श को तो वो एक कार डिजाइन करता है और उसी वक्त दिसंबर 1938 में यहुदियों के लिए कार चलाने पर रुख लगा दी जाती है एक तरफ जनता सस्ती कार मिलने के सपने में खोई हुई है दूसरी तरफ उसी जनता के एक बड़े हिस्से के कार चलाने पर रोक लगाई जाती है और उसे गैस चेंबर में भेजा जाने लगता है अब आप समझ रहे हैं कुछ कुछ सोचिएगा तो इसलि है ये हम इतनी आसानी से नहीं समझ सकते हैं एक किस्सा और है सभी कार खरीच सकें इसलिए उस समय हिटलर की पार्टी ने एक बचत योजना बनाई जिसमें तीन लाग से अधिक लोगों ने अपनी पूंजी लगा दी लेकिन तब तक द्वीतिय विश्वयुद्ध शुरू हो गया और हंगामा मच गया कि देश के लिए कुछ करना है और वो कंपनी जो है वो कार की जगा सैनिक साजो सामान बनाने लग जाती है तीन लाग लोगों को कार नहीं मिलती है उनकी पूंजी डूब जाती है उस कंपनी में एक कामगार था जिसने बाद में अपना एक 15,000 लोग बंधुआ मजदूरी करते थे साड़े 300 लोग इसलिए मर गए कि उनके इलाज की कोई विवस्ता नहीं की गई यानि इनसान की वहां कोई कीमत नहीं थी तो उस व्यक्ति ने क्या कहा उसने कहा कि उसे कारखाने में ही समझ में आया कि वो एक घुलाम है उस है वस्तू है व्यक्ति नहीं है जो केवल काम और काम कर सकता है किसी के इशारे पर इसी समय गुलाम भारत के सेट क्या कर रहे थे उस इतिहास में जाएंगे तो आप सेटों पर गर्व करेंगे बलकि आज भी भारत के लाखों व्यपारी आजादी के आंदोलन में उस समय के स सेठों के नाम जानते हैं जो मैं बताऊंगा लेकिन उस वक्त देश भर के अंगीनत सेठों ने कारोबारियों ने अपना बिजनेस दाओं पर लगा दिया कि भारत आजाद हो लोगतंतर कायम हो जमनालाल बाजाज वाडिलाल लल्लू भाई महता सैमूल एरेन लाला शंकरलाल सेठ ही थे ब्रिटिश हकूमत से लोहा ले लिया सीधे कॉंग्रेस में शामिल हो गए जो उस वक्त आजादी के आंदोलन का नेत्रित्व कर रही थी जी डी बिल्ला अंबालाल सारा भाई वाईचन हिराचन जैसे सेठ कॉंग्रेस में शामिल नहीं वैसे भी लोग थे मगर बाहर से आंदोलन का समर्थन करते रहे इन में से कोई भी सामान्य सेठ नहीं था हमारे हीरो हैं ये लोग हमारी आजादी की लड़ाई के विरास्त हैं इन्हें भी छापा पढ़ने और बिजनिस डूब जाने का डर रहा होगा मगर ये उस डर से उस वक्त बाहर आ गए इन सब सेठों के युगदान को आप ध्यान से देखिए पता चलेगा कि कईयों ने अपनी दुकान जलाकर आजादी के आंदोलन को सींचा है आज भी ऐसे कई सेठ हैं जो भारत को इनी सपनों के साथ देखना चाहते हैं आज भी मगर वे डर गए हैं डरा दिये गए हैं इस बड़ी खबर बन गई थी क्योंकि अब पबलिक में आपके सेठ सरकार से सवाल नहीं करते हैं एक समय था जब काफी बोला करते थे इसलिए मुझे लगा कि सेठ के नाम संदेश जारी करना जरूरी है तो आजादी के समय के सेठ बिजनस तो कर रहे थे मगर ये भी देख रह हो रहा है उन्होंने आजादी की लड़ाई में हाथ और धन दोनों बटा दिये बैंगलूरू के हाजी उस्मान सेठ ने तो अपनी सारी पूंजी गांधी के आंदोलन को दे दी आयात किया हुआ सारा समान जला दिया बाद में हाजी उस्मान की मौत किराय के मकान में हुई लेकिन जब उनकी मैयत निकली तो इतने लोग शामिल हुए कि पांच किलोमेटर की लाइन बन गई है ये था सेठों के प्रति सम्मान उनका आदर और उनका योगदान तो जिस समय हिटलर की जर्मनी में सेठ उसके साथ मिलकर अपनी ही जनता को जला रहे थे भारत में अपना बिजनेस जला कर लोगों के अंधेरे घरों में दिया जला रहे थे है ना उनका शांदार इतिहास मीडिया को सेठ ही चलाते हैं हर दोर में सेठ मीडिया और सरकार की भूमिका और रिष्टे बदलते हैं हर समय नई नजर से इन तीनों को देखने की जरूरत है जब सा इतना सरल नहीं है पिछले आग साल में कई नए मीडिया संस्थान आये जैसे कैरवन, वायर, न्यूज लॉंड्रिय, स्क्रोल, आर्टिकल 14 ये भी मीडिया का काम करते हैं क्या गोदी सेठ इनकी मदद कर सकता है इनमें निवेश कर सकता है नहीं क्योंकि ये सरकार से सवाल क इसलिए गोदी सेठ का निवेश केवल धंदे के उसूल की तरह किया जाने वाला निवेश नहीं है आप बहतर तरीके से जानते हैं कि गोदी सेठ क्यों गोदी सेठ है आप ही बहतर बता सकते हैं कि ये सेठ किसका है मतलब खुद बना है या किसी का एजेंट है गोदी सेठ क पास दौलत बहुत है ताकत बहुत है बहुत ताकत है मगर याद रखना चाहिए सभी को गोदी सेट को भी कि अब भारत है इसकी महान जनता को कोई गोदी सेट चवन्नी न समझे उसके स्वाभिमान से ना खेले वरना वो अपनी जेब से केवल एक एक चवन्नी निकाल कर रख देगी तो दौलत का ऐसा पहाड बन जाएगा और उसके सामने सेट की सारी दौलत चवन्नी हो जाएगी महान भारत की महान जनता का सामर्थ दुनिया के किसी भी नंबर के दो नंबरी सेट से बड़ा है किसी भी नंबर के दो नंबरी सेट से बड़ा है सेट के नाम संदेश इसी मकसद के लिए है, बताने के लिए पूरी दुनिया में देखिए, केवल भारत में नहीं है सेथ लोग क्या कर रहे हैं, दोचार ही सेथ होते हैं, हर देश में वो पूंजी को अपने नियंतरण में कर लेते हैं, सारी पूंजी उनके पास होती है ऐसे सेथ राजनिती की गोद में होते हैं, और राजनिती इनकी गोद में होती है विकास, विकास की राजनिती के नाम पर ऐसे सेथ आपके लिए नौकरी का सपना पैदा करते हैं, कुछ समय के लिए कुछ को रुजगार देते भी हैं फिर उस नौकरी के नाम पर जंगल, जमीन, आसमान तक पर अपना कबजा जमा लेते हैं आप देखेंगे कि इस काम में दो ही तीन सेट होते हैं जादा से जादा दस होते हैं किसी भी देश में देखें किवल भारत में नहीं है इनका मकसद रोजगार और देश के लिए धन पैदा करना नहीं होता अपने नेता के लिए जनता को निर्धन करना होता है ताकि उस जनता को मुफ्त में दो चार चीज़ें दे कर एहसान किया जाए जताने की कोशिशों कि आपको हम दे रहे हैं लेकिन आप दिन्ये की आपसे कितना वो ले रहे हैं तो है इस काम में हर देश में दो ही चार बड़े गोदी सेट होते हैं जो हर तरह का मीडिया खरीद लेते हैं और बाद में जनता को खत्म कर देते हैं मुमकिन है गोदी सेट के यहां काम करने के लिए पत्रकारों की लाइन लग जाएगी नौकरी है मजबूरी है यह बिलकुल समझता हूँ मैं नौकरी ठुकरा देना सब के लिए मुम्किन नहीं है लेकिन यह बात आपके भीतर साफ होनी चाहिए कि अप पत्रकारिता नहीं है मैं या पराद बोद आप पर नहीं डालना चाहता आपकी मजबूरियों को समझता हूँ मैं यह बात पत्रकारों से कह रहा हूँ फिर भी मैं कहना चाहता हूँ कि याद रखिएगा आप एक खतरनाक गोदी सेठों के यहां काम कर रहे हैं यह बात आप याद रखिएगा इसलिए जनता से कहता हूँ कि आप गोदी मीडिया देखना बंद कर दें ताकि गोदी चैनलों के पत्रकारों को आजादी मिल जाए जनता का दबाव बढ़ेगा तो पत्रकारों को अच्छा काम करने का मौका मिल सकता है इसके बाद भी गोदी सेठ के पत्रकार अगर वो नौकरी ना छोड़ पाएं उनके यहां नौकरी करने के लालत से अपने आप को ना रोप पाएं तो एक बेहद आसान रास्ता बताता हूँ जब वे दफ्तर से घर लोट कर आएं तो अपने बच्चों से, पत्नी से, परिवार के सदस्यों से और रिष्टेदारों से उनके कान में कह दें कि भारत में पत्रकारीता खत्म कर दी गई है ये लोग तंत्र नहीं है जो खबर बताई जानी चाहिए वो खबर नहीं बताई जाती है आज हमने कई जरूरी खबरों की हत्या की है हत्या होते हुए देखी है नए और अच्छे कहे जाने वाले पत्रकारों को लाया जाएगा गोधी मीडिया पार्ट टू लाँच होगा ये बाते बहुत अच्छी करेंगे शालीन तरीके से करेंगे आपको पता भी नहीं चलेगा कि चीजें बदल गई हैं पहले धका देकर आपको बाहर निकाला गया अब कंधे पर हाथ रखकर गर्दन सहला कर आपका काम तमाम किया जाएगा तो तमाम तरह के प्रोमो आएंगे जिससे लगेगा कि ये पत्रकारिता के तारण हार आगए है अब पत्रकारिता ये लोग बचा लेंगे लेकिन इनकी भाशा पर गोर करते रहीएगा इनकी आखों में जहांक कर देखिएगा ऐसे बोलेंगे जैसे अपने गुलक का सोना गला कर भारत की गुलाम हो चुकी पत्रकारिता को ये सोना बनाने आ गए जो बताया जा रहा है उसे देखिए जो नहीं बताया जा रहा है उसके बारे में सोचिए चैनलों से खबरें गायब हो रही हैं खबरों की जग़गड़े भर दिये जा रहे हैं गोदी सेटों का गोदी मीडिया अलग अलग चैनल मगर सभी का काम एक क्या ये आजाद मीडिया की निशानी है खुद से सोचिए ये कैसा बिजनस है जहां खराब माल बनाने को लेकर कॉम्पेटिशन हो रहा है बिना आजाद मीडिया के नागरिक की आजादी का क्या मतलब है कहां बोलेंगे आप किस से बोलेंगे आप क्या आप बरदाश्ट कर सकते हैं कि इतने महान देश में एक आजाद मीडिया नहीं है ये गर्व की बात है है जितने भी पुराने और सांस्थानिक मीडिया थे सब के सब गोदी हो गए यूट्यूब का भी फॉर्मूला ये लोग एक दिन निकाल लेंगे आजाद पत्रकारों के लिए खत्रे बढ़ने वाले हैं राष्ट्रिय सुरक्षा से जोड़ कर उन्हें अब दबाया जाएगा इसके नाम पर पहले ही कई लोगों को फर्जी तरीके से जेल में बंद किया गया है आप जानते हैं कई उधारन दिये जा सकते हैं तो आप बारी आजाद पत्रकारों की है मगर आप जनता ने यूट्यूब पर अजी तंजुम अभिसार से लेकर संजय शर्मा पुन्य प्रसुन वाजपेई शाम सिंग मीरा गिर्धारिलाल साक्षी जोशी निखिल वागले इन सभी के चैनलों को सब्सक्राइब किया है इसका मतलब है आप इस खे पूट रहे हैं मगर उन सभी का साथ देकर आप लोगोंने इतिहास के इस मोड पर बेहत शांदार काम किया है आपने गोदी मीडिया छोड़ दिया है तो इस गोदी सेट से आगरह है कि वो उन सेठों की तरफ देखे जिन्होंने देश को आजाद कराने में अपनी भूमी का निभाई ऐसा सेठ ना बने कि उन सेठों के बनाएं लोगतंत्र को कुचलने का आरोब गोदी सेठ पर आ जाए लग जाए इसलिए हमें लगा कि आपके बीच आकर सेठ के नाम संदेश पढ़ना चाहिए गोदी सेठ को बताना बहुत जरूरी है कि वो बिजनेस करे खुब ना करे सुचनाओं का धंदा ना करे ये याद रखे गोदी सेठ अपनी दौलत से इस देश की शान को चमकाए कोई हर्ज नहीं है मगर उसकी शान से खिलवाड ना करे जनता देख रही है एक छोटा सा किस्सा और आप बजट के समय फिक्की नाम की संस्था के बारे में सुन तंदास ठाकुरदास ने किया मकसद था कि जो भारतिया वेपारी हैं उनके हितों की बात अंग्रेजों की सरकार से की जाए पर देखिए देखिए इस बात को कि कैसे वो अपनी बात करने गए थे अंग्रेजों से लेकिन समझने लगे देश की बात जैसे जैसे वो अंग्र से भारत के कारोबारी पनप नहीं पा रहे हैं फिक्की से जुड़े बिजनिसमेन समझ गए कि उन्हें राजनिती कदम उठाने पड़ेंगे 1928 में पुर्शत्नमदास ने कहा कि हम अब और राजनिती से अलग नहीं रह सकते हैं हमें आजादी की लड़ाई का हिस्सा होना पड़ेगा यह हमारे व्यपारी वर का शांदार इतिहास है एक छोटा सा किस्सा और 1937 में कॉंग्रेस ने कई प्रांतों में सरकार बनाई इसी से जुड़ा जीडी बिल्ला का एक प्रसंग है तब जीडी बिल्ला ने अंग्रेजी हुकूमत के अधिकारियों से कहा था कि कॉंग्रेस केवल समविधान के हिसाब से काम करने नहीं आ रही है बलकि आजादी के लक्ष को आगे बढ़ाने के लिए सरकार में आ रही है अगर सरकार समविधानिक सुधार नहीं करती है तो भारत सीधी कारवाई के लिए मजबूर हो जाएगा यानि आजादी के आंदुलन के लिए इसका मतलब तो यही था कि जनता अहिंसक रूप से सरकार की बात मानने से इनकार कर देगी सिविल नाफर्मानी कर देगी यह हमारा इतिहास है वक्त फिल्म में एक चिनौए सेट हुआ करता था लेकिन अब वो गोदी सेट में बदल गया है इसलिए आज का वीडियो बनाना पड़ा बताने के लिए कि गोदी सेट भारत की जनता को चवननी ना समझे मीडिया और पत्रकार बिक सकते हैं लेकिन जनता को कोई नहीं खरी सकता क्या दिन थे जब हमारे सेट अंग्रेजी हुकूमत पर दबाव डालते थे कि जनता का दमन मत कीजिए कांग्रेस और प्रेस से बैन हटा दीजिए मगर अपने बिजनेस को इसके लिए उन्होंने खत्रे में डाल दिया मगर आज हम कहां पहुँच रहे हैं यही याद दिलाने के लिए था सेट के नांसन देश गोदी चैनल देखना बंद कर दीजिए बिना महनत के बिना समय लगाए बिना किसी खर्चे के आप अपने प्यारे देश के लिए इससे जादा कुछ नहीं कर सकते इससे बहतर कुछ नहीं कर सकते नमस्कार अपने कर सकते